राजधानी जयपुर में जेडीए यानी जयपुर विकास प्राधिकरण लगातार सरकारी जमीन पर किए गए अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहा है। अब इन कार्रवाइयों को और तेज कर दिया गया है। अब जेडीए के एक्शन प्लान के तहत पंद्रह दिन तक शहर की अलग अलग सड़कों के आसपास के अतिक्रमण पर Bulldozer चलना शुरू हो गया है। जेडीए ने पंद्रह दिन तक चलने वाली इस मुहिम को अतिक्रमण हटाओ अभियान का नाम दिया है।
जेडीए यानी जयपुर विकास प्राधिकरण ने इस कार्रवाई के लिए नौ जोन की ग्यारह मुख्य सड़कों को चिन्हित किया है। यूडीएच मंत्री झाबर सिंह खर्रा ने सरकारी जमीन पर किए गए अतिक्रमणों को हटाने के लिए निर्देश दिए थे। इस अभियान के पहले दिन गोपालपुरा मोड़ से कार्रवाई शुरू की गई, जिसमें गुजर की थड़ी तक करीब तीन किलोमीटर के क्षेत्र में अतिक्रमण पर पीला पंजा चला। इसके अलावा मानसरोवर मेट्रो स्टेशन से श्याम नगर अजमेर रोड तक अतिक्रमण हटाया जाएगा। इसी कड़ी में गुरुवार को जयपुर अस्पताल से दुर्गापुरा पुलिया तक अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई की गई। इस दौरान लोगों में काफी रोष था। वहीं भारी पुलिस बल के चलते हल्की कहासुनी के बीच कार्रवाई की गई। शुक्रवार उन्नीस जुलाई को Vaishali Nagar national handloom nursery circle Gupta store तक कार्रवाई की जाएगी। शनिवार बीस जुलाई को मालवीय नगर फ्लाईओवर से प्रधान मार्ग पर, सोमवार बाईस जुलाई को गवर्नमेंट हॉस्टल चौराहे से दो सौ फीट बाईपास तक और मंगलवार तेईस जुलाई को रामनिवास बाग से घाट गेट, आगरा रोड, घाट की गुणी, ईदगाह से ट्रांसपोर्ट नगर तक अतिक्रमण हटाए जाएंगे। इक्कीस जुलाई को रविवार के अवकाश के चलते कार्रवाई नहीं की जाएगी।
इसके अलावा चौबीस जुलाई को सांगानेर सर्कल से चौरडिया पेट्रोल पंप, सवाई माधोपुर टूटी पुलिया, पच्चीस जुलाई को झारखंड महादेव तिराहे से तिराहा लता सर्किल, उनतीस जुलाई को एस एम एस हॉस्पिटल से नारायण सिंह सर्किल, त्रिमूर्ति सर्किल से जय की लोन से बांगड़ तक और तीस जुलाई को गोपालपुरा बाईपास से रामबाग तक अतिक्रमण हटाए जाएंगे।